हस्पताल करमचारी को बोरी में डाल कर किया किटनेप, बीच रास्ते में छोड़ा, आवाज आने पर राहगिरों ने समाला पुलिस को दी सूचना जुन-जुनों के सरकारी हस्पताल में सवीदा कर्मी का अपरण कर मारपिट करने का मामला सामने आया है युवक से मारपिट कर उसको बोरी में बांध कर सडक के किनारे पटक कर लोग फरार हो गए इस समंद में युवक के पिता ने अज्यात लोगों के खिलाब मामला दर्ज करवाया है युवक के सरीर पर मारपिट के निसान है सवीदा कर्मी के हाथ और पैर भी बंदे हुए थे अभी अपरण करताओं का पता नहीं लग पाया है लेकिन पुलीस ने सवीदा कर्मी के बयानों के अधार पर आरोपियों की तलास सुरू कर दी है थाना दिकारी देवी सिंग ने बताया कि गुड़ा गोड़ जी निवासी आनन सिंग उमर 30 साल हस्पताल में सवीदा कर्मी है जो कम्प्यूटर ओपरेटर के पद पर कारिरत है रात साड़े नो वजे आनन सिंग हस्पताल से अपने घर लोट रहा था इसी दोरान घर से कुछ दूरी पहले केमपर में आये तीन यूगों ने आनन सिंग का अपरण कर लिया अपरण कर उसको कहां लेकर गए थे इसका उसको कोई अंदाजा भी नहीं है उसके साथ जमकर मार पिट की गई है आनन सिंग ने बताय कि उसे नींद की गोलियां दी गई उसका मोबाइल भी घर से 100 मीटर दूर इस्तित एक दुकान के बाहर लावारिस हालत में मिला था मोबाइल सुबह दुकंदार को मिला मोबाइल ओन करने पर आनन सिंग की फोटो होने पर दुकंदार ने ये मोबाइल आनंज सिंग के परीजनों को सोब दिया अपरण करता आनंज सिंग से मारपिट करते रहे उसे नींद की गोलियां देते रहे इसके बाद कल रात साड़े दस बजे जुझनू रोड पर लिलो की धानी के नजदिक सड़क किनारे पटक कर फरार हो गए एक होट बात लोगों के खिलाप अपरण कर मारपिट का मामला दर्ज करवाया है पुलिस अब जाच कर रही है पुलिस थाना गुड़ा गोर्जी पर दिनाव 3.1.2022 को उसके किटनेट की रिपोर्ट पेस की गई जिसके आधार पर हमने मुगदमा दर्ज कर लिया और उसका आनुसंदान जारी है